लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Maldives का इलाज कर दिया है। प्रधानमंत्री ने Maldives का इलाज कैसे किया?
Maldives जो है वो एक ऐसा मुल्क है जो कि टूरिज्म पे चलता है और वहाँ पे तकरीबन ईयरली 10 लाख से ज़्यादा इंडियन वहाँ पे जाते हैं और विजिट करते हैं।
नो डाउट।
तो आप इमेजिन कर लें कि नरेंद्र मोदी का या Bharat का कितना ज़्यादा असर रसूख है। मेरे लिए ज़ाती तौर पर ये एक बहुत बड़ी शॉकिंग खबर है कि एक मुल्क कैसे अपने मिनिस्टर्स को जो है वो सस्पेंड कर सकता है।
अभिनेता अक्षय कुमार, सलमान खान, जॉन अब्राहम कह रहे हैं कि अब मालदीव नहीं लक्षद्वीप में घूमने के लिए आए।
जैसे आप पिछले 48 घंटों में आप ये हिसाब लगा लें, 3 से 4 हज़ार टिकट्स जो हैं एयर टिकट्स वो कैंसिल हो चुकी है Maldives की और और दस हज़ार होटल बुकिंग्स कैंसिल हो चुकी हैं।
ठीक है, दस हज़ार के करीब होटल बुकिंग कैंसिल हो गई।
फिर इंडिया के अंदर एक वहाँ पे एक, एक सॉर्ट ऑफ जो नेशनलिज्म है इंडिया के अंदर, मीडिया, सिविल सोसाइटी, बीजेपी के अपने आरएसएस के जो ट्रोल्स हैं, जो मीडिया, सोशल मीडिया सेल्स हैं, वो तो चाहते हैं कि इस तरह का मौका मिले।
ये इंडिया की डिप्लोमेटिक विन नहीं है।
इंडिया की बहुत बड़ी डिप्लोमेटिक विन है। इंडिया ने आप देख लें कि रशिया और यूक्रेन वाला मामला हो, उसमें उतनी कितनी अच्छी डिप्लोमेसी की।
हम वो हैं जो भीख का कटोरा लिए ना दुनिया में दर, दर बदर की ठोकरें खा रहे हैं। सो हम उनके बेसिकली रहमो करम पे हैं। वो चाहें तो हमारे साथ ताल्लुकात बेहतर कर लें, वो चाहें तो हमारे साथ ताल्लुकात ख़राब कर लें।
इंडिया को बहुत बहुत मुबारकबाद, इंडिया के अवाम को, इंडियन गवर्नमेंट को, Indian prime minister Narendra Modi साहब को, वहाँ के लोगों को ज़बरदस्त कामयाबी पर बहुत बहुत मुबारकबाद।
पहली बात तो यह है कि डेरोगेटरी रिमार्क्स देने नहीं चाहिए। It's not about Prime Minister Modi, it's not about India. आपकी डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो सकता है, आप अपना डिफरेंस ऑन इश्यूज करें।
नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारी एक और नई रिएक्शन वीडियो में। प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने लक्षद्वीप का दौरा किया, उसके बाद Maldives के कुछ मिनिस्टर जो है ना अपने कंट्रोल से बाहर हो गए और उन्होंने कुछ अभद्र भाषा का इस्तेमाल किया। उसके बाद हमने देखा है कि किस प्रकार से उन मिनिस्टर की कुर्सी भी चली गई और Bharat का जो एक्शन हुआ है ना उससे जो है ना मालदीव पूरी तरीके से हिल गया है, यानी कि उसका जो इलाज है ना वो यहाँ पर होता हुआ दिखाई दे रहा है। इसी पर पाकिस्तान का मीडिया किस प्रकार से चर्चा कर रहा है, अपना रिएक्शन दे रहा है, वो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो वीडियो पूरी देखना, लाइक करना, शेयर करना। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
और ये जो मालदीव वाला इशू अभी जो रिसेंटली हो, उसकी रीज़न ये है कि Maldives का जो झुकाव है वो चाइना की तरफ थोड़ा ज़्यादा हुआ है और और वो थोड़ा सा इंडिपेंडेंट होने की उन्होंने कोशिश किया कि हम किसी तरह इंडिया से जान छुड़वा के या उनको थोड़ा पीछे करके हम चाइना की तरफ अपना रुझाव करें। तो उस वजह से आप पिछले 48 घंटों में आप ये हिसाब लगा लें, 3 से 4 हज़ार टिकट्स जो हैं एयर टिकट्स वो कैंसिल हो चुकी है Maldives की और और दस हज़ार होटल बुकिंग्स कैंसिल हो चुकी हैं।
ठीक है, दस हज़ार के करीब होटल बुकिंग कैंसिल हो गई।
अब जाहिर है उनकी ये इकोनॉमी को बहुत ज़्यादा इफेक्ट करेगी क्योंकि 50% उनकी इकोनॉमी इसके ऊपर डिपेंड कर रही है, इंडियंस के ऊपर है।
और मैंने तो ये खबर सुनी है कि उन्होंने अपने उस मिनिस्टर को जो है वो डिसमिस कर दिया है।
वो डिसमिस कर दिया, उस मिनिस्टर को हटा दिया है। देखिए आप पंगा ले नहीं सकते, आपकी 50% इकोनॉमी जो है वो डिपेंड कर रही है इस चीज़ के ऊपर कि इंडियंस आते हैं और आके जहाँ पे आप प्रमोट करते हैं, आपके इलाकों को प्रमोट करते हैं, आपके आपको रेवेन्यू देते हैं, आपकी होटल इंडस्ट्री यूज़ होती है, आपकी बस इंडस्ट्री यूज़ होती है, आपकी सारी इंडस्ट्रीज यूज़ होती हैं।
आपको रेवेन्यू देते हैं। अच्छा दिलशाद भाई, आपने एक बात की कि Maldives की जो गवर्नमेंट है चाइना की तरफ उसका झुकाव था जिसकी वजह से ये इशू हुए। मैं ये कहता हूँ कि इंडिया ने अभी स्टेटमेंट दिया है, उन्होंने जो मेरी खबर के मुताबिक उन्होंने ये कहा कि भाई ये हर एक कंट्री की अपनी मर्जी है, वो जिसके साथ जैसे रिलेशन चाहें जहाँ पे जाएँ वो जाएँ। तो यानी कि इंडिया ने कोई दबाव भी नहीं अपना डाला इस तरीके से कि नहीं नहीं हमारे साथ ही रिलेशन बेहतर करो, ये उनकी यूनिटी ने जो वो मजबूर कर दिया।
नहीं देखिए, ये तो अच्छी डिप्लोमेसी की निशानी है ना कि जहाँ पे देखिए उनके आपस के जितने मर्जी इख्तलाफात है, लेकिन जब नेशन की बात आती है तो नेशन फर्स्ट होती है उनके लिए, और हमारे जो अंदरूनी इख्तलाफात हैं हमारे लिए, हमारे लिए फर्स्ट कभी कोई कहता है कि हमारे लिए कुछ पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं वो उनका एक अपना एजेंडा है, एस्टेब्लिशमेंट का अपना एक एजेंडा है, और जो हमारे इस्लामिक पार्टीज हैं उनका एक अपना एजेंडा है।
ठीक है, हमारे लिए क्या फर्स्ट है?
तो हम तो
अच्छा, इधर ही जो लोग मौजूद हैं उनसे पूछ लेते हैं कि हमारे लिए क्या, हमारे लिए नेशन फर्स्ट है या फिर मज़हब फर्स्ट है? आपके ख्याल से मज़हब पहले है या नेशन पहले है?
पहले मज़हब तो सबसे पहले मज़हब होना चाहिए, उसके बाद ये जो नेशन इंसानियत है वो।
मज़हब। वो नहीं, आप बताएं नेशन पहले या मज़हब पहले?
मज़हब।
मज़हब पहले। आप भाईजान मज़हब पहले या नेशन पहले?
मज़हब।
मज़हब। आप बताएं।
मज़हब पहले।
मज़हब पहले। देखें या ये देखें इस्लामिक एक कंट्री है, यहाँ पे हमारी ये सोच है। अब दूसरे जो कंट्रीज़ हैं, अगर हम यही सवाल जाके यूएई से पूछें, वहाँ के लोगों से पूछें, उनकी क्या स्टेटमेंट होगी आपके ख्याल से?
देखें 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 यूएई एक इस्लामिक कंट्री है, लेकिन वहाँ पे देखें दूर दूर से लोग उनको विजिट करने आते हैं, उन्होंने वो एक टूरिज्म का हब बना के रख दिया है।
वो भी इस्लामिक कंट्री है,
हालांकि उनके पास तो सिर्फ सहरात है, उन्होंने इंफ्रास्ट्रक्चर जो था उनको इतना डेवलप कर दिया कि लोग वहाँ पे आते हैं। अब हमारे यहाँ देखें कि हमारे जो नॉर्दर्न एरियाज़ हैं, हमारा गिलगित बल्तिस्तान जो है, अस्तौर जो है, ये बहुत खूबसूरत इलाके हैं, ठीक है, लेकिन अब वहाँ पे क्यों नहीं टूरिज्म आती?
नो डाउट,
तीन वजह बड़ी वजह हैं। एक तो वहाँ पे हमारा होटलिंग का कोई इतना अच्छा निज़ाम नहीं है, दूसरा सिक्योरिटी के मसाइल हैं, और तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट मसला जो कि थोड़ा टेक्निकल है, समझने की ज़रूरत है।
ठीक है,
अब जब पाकिस्तान बेशक एक इस्लामिक रियासत है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर जब एक गैर मुस्लिम आएगा तो वो इस्लामिक लॉज को फॉलो नहीं करेगा, ठीक है।
ठीक है, हाँ डेफिनेटली। और जब उसे ये पता होगा कि यहाँ पे 99% लोग यही कहेंगे कि हमारे लिए मज़हब फर्स्ट है, तो इसका मतलब है वो कहीं ना कहीं वो फिर सोचेगा कि भाई मेरे लिए क्या अपनी जान फर्स्ट है या कुछ अपना टूरिज्म फर्स्ट है।
देखें हाँ ठीक है, तो उस पर इस्लामिक लॉज आप नहीं अप्लाई कर सकते, ठीक है, वो उसके जो अपने लॉज हैं वो उसको लेके चलेगा।
नो डाउट।
दोस्तों ये बड़ी एक डेवलपमेंट है कि Maldives के तीन मिनिस्टर्स जो हैं उनको सस्पेंड कर दिया गया है। और एक का नाम है मरियम शुइना, दूसरी का नाम है मालशा शरीफ और महजूम माजिद। एक और मिनिस्टर हैं I think Hasan Zihan, उनका नाम भी इन चीज़ों में आता है कि ये जो मिनिस्टर्स थे ये रिस्पॉन्सिबल थे because इन्होंने प्राइम मिनिस्टर Modi के बारे में और Bharat के बारे में कुछ डेरोगेटरी रिमार्क्स जो थे वो दिए थे। और इस पे पहले तो जो Maldives की गवर्नमेंट थी उन्होंने अपने आप को इससे डिस्टेंस पे रख लिया, उन्होंने कहा जी हमारा इससे कोई ताल्लुक नहीं है। और Maldives की गवर्नमेंट ने इसके ऊपर क्लैरिफिकेशन जारी की थी और ये कहा था कि जो प्राइम मिनिस्टर Modi के बारे में जो रिमार्क्स हैं ये इसका हुकूमत से कोई ताल्लुक नहीं है। पहली बात तो यह है कि डेरोगेटरी रिमार्क्स देने नहीं चाहिए। It's not about Prime Minister Modi, it's not about India. आपकी डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो सकता है, आप अपना डिफरेंस ऑन इश्यूज करें। अगर मालदीव का और Bharat का मसला है तो एक इश्यू के ऊपर डिफरेंस करें। Bharat और Pakistan का मसला है तो जो डिस्कशन होनी चाहिए वो इश्यूज पे होनी चाहिए, पर्सनैलिटी पे नहीं होनी चाहिए। प्राइम मिनिस्टर मोदी हो, प्राइम प्रेसिडेंट ऑफ Maldives हो, प्राइम मिनिस्टर ऑफ Pakistan हो, they are being represented by the people of India, Pakistan and Maldives, they deserve respect. आप ये नहीं कह सकते कि जनाब आप Bharat के वज़ीर, Bharat से हमारी लड़ाई है तो हम Bharat के वज़ीर आज़म या सदर या उनके जो सीनियर लोग हैं उनकी इंसल्ट करें। I personally find it very derogatory. मैं इसको ज़ाती तौर पर समझता हूँ ये एक इंतहाई बदतमीज़ी के ज़ुमरे में आता है। और कोई भी हो, इट्स नॉट अबाउट आप जैसे कह लेना कि ये जो क्वेश्चन है बदतमीज़ी करने का या डेरोगेटरी रिमार्क्स का, मेरी ज़ाती नज़र में मैं इसको अच्छा नहीं समझता। और मैंने तो इसके ऊपर माजी में भी हमने बड़ी बातें की हैं, लेकिन एक जिसे कहते हैं ना कि ये एक जो ये चीज़ है ये ऑब्वियसली एक मुनासिब चीज़ नहीं है। और ये मिनिस्टर लेवल पे इस चीज़ का होना ये एक और एक बदतमीज़ी के ज़ुमरे में आता है। और Maldives की गवर्नमेंट ने उसके ऊपर जो स्टेटमेंट जारी की है, उन्होंने कहा है कि ये एक एक इंडिविजुअल एक्ट है, हमारा इससे कोई लेना देना नहीं है। सो इट मीन्स कि आप Bharat का प्रेशर चेक करें, फॉरगेट what what has happened, इस चीज़ को छोड़ें कि क्या हुआ, इस चीज़ को छोड़ें कि मिनिस्टर्स फारग हो गए, जस्ट इसकी इसकी जो कॉन्सिक्वेंसेस चेक करें that how influential India is in the region and in Maldives. एक तरफ तो वहाँ पे जो प्रेसिडेंट हैं, कभी वो टर्की जाते हैं, कभी वो इंडिया को कहते हैं कि अपने यहाँ से फ़ौजी निकाल लें, कभी वो ये कहते हैं कि जनाब मैं चाइना जा रहा हूँ just to give a message to जिसे कहते हैं ना प्राइम मिनिस्टर उसको को मैसेज देने के लिए, uh, लेकिन uh, और कभी अभी सुना है वो चाइना जा रहे हैं। आपको पता है कल रात Maldives की जो फॉरेन मिनिस्ट्री की और गवर्नमेंट की और प्रेसिडेंसी की जो सारी वेबसाइट्स थी वो सारी की सारी बंद हो गई थी। और मैं I will not be surprised and shocked and I will not, मेरे लिए कोई शॉक की बात नहीं होगी या मेरे लिए कोई ऐसी अचंभे की बात नहीं होगी कि इसमें if the hackers may not be from India.
तो दोस्तों आई होप कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। और जैसा कि इस वीडियो के अंदर आपने देखा है कि Pakistan का मीडिया खुद इस बात को कंडेम कर रहा है कि अगर आपकी कोई इशू है, जैसे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने लक्षद्वीप का दौरा किया था तो वो Bharat का ही पार्ट है, वहाँ पर टूरिज़्म को प्रमोट करना Bharat सरकार की और भारतीयों की जिम्मेदारी है। तो उसी कड़ी में ये काम सारा काम हुआ था और उस दौरे में कहीं पर भी प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने Maldives को लेकर बात नहीं की, उसका जिक्र तक नहीं हुआ। लेकिन फिर भी हमने देखा कि जो Maldives के कुछ मिनिस्टर हैं वो अपनी लिमिट को क्रॉस कर गए, उन्होंने कुछ ऐसी भाषा का इस्तेमाल किया जो नहीं करनी चाहिए थी। अगर आपके कुछ इश्यू है तो आप उस इश्यू पर बात कीजिए, किसी भी पर्सनालिटी के ऊपर कोई कमेंट करना ये कोई जायज़ बात नहीं है डिप्लोमेसी के अंदर। लेकिन Maldives के मिनिस्टर ने ऐसा किया, उसके बाद हमने देखा कि वहाँ की जो सरकार है वो साइड हो गई, उन्होंने कह दिया कि ये इनके खुद के बयान है। उसके बाद हमने देखा कि जो वो जो मिनिस्टर थे तमाम उनको हटा दिया गवर्नमेंट से, उनकी मिनिस्ट्री ले ली गई वापस और उनके ऊपर एक्शन हुआ। कई सारे अधिकारी ऐसे बताए जा रहे हैं जो छोटे स्तर पर काम करते हैं, उनके रिमार्क भी कुछ ऐसे ही थे, तो उनको भी वहाँ से हटा दिया गया है। और उसके बाद हमने देखा कि किस तरीके से बाइकआउट Maldives जो है ना वो ट्रेंड कर रहा है और कई सारे टिकट कैंसिल किए जा रहे हैं, बुकिंगें कैंसिल किए जा रही है। तो कुल मिलाकर जो Maldives है ना उसको जो है ना Bharat के साथ पंगा लेना यहाँ पर महंगा पड़ गया है। बाकी आपने ये पूरी वीडियो देखी, आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। हम मिलेंगे अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।